स्वागत है दोस्तों आप सबका आज के इस धमाकेदार वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे CRD versus PIC cricket match के Dream11 team prediction के बारे में। सो, दोस्तों इस मैच के लिए बेस्ट विनिंग टीम बना के दूंगा, पिच रिपोर्ट बताऊंगा, कैप्टन एंड वाइस कैप्टन कैसे बनाना है इसकी बात भी करेंगे। सो, वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो की। सो, दोस्तों सीरीज चल रही है यूरोपियन क्रिकेट सीरीज स्पेन 2023 और इस सीरीज का ये छठा मैच है जहां पे कैटलोनिया रेड का मुकाबला पाक आई केयर बडलोना से होने जा रहा है। ये जो पर्टिकुलर मैच है ये मॉन्टजोइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना में खेला जाएगा। सो दोस्तों इस मैच की पूरी डिटेल मैं आपको बता देता हूँ। सो दोस्तों ये मैच मॉन्टजोइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना में खेला जाएगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो की। सो, ये match Catalonia red versus पाक आई केयर बडलोना के बीच में होने वाला है। सो मैच नंबर सिक्स है ये जो 28 नवंबर 2023 को एक बज के पंद्रह मिनट पे शुरू होगा। मॉन्टजोइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना में ये मैच खेला जाएगा। सो, इस मैच के पूर्वावलोकन की बात करें तो देखिए कैटलोनिया रेड ने इस श्रृंखला में तीन मैच खेले और वे फिलहाल अंक तालिका में तीसरे स्थान पर है। पाक आई केयर बडलोना इस सीजन का अपना पहला मैच खेल रही है। पाक आई केयर बडलोना ने अपने पिछले पांच मैचों में तीन मैच जीते हैं, दो मैच हारे हैं। अंक तालिका की बात करें तो अंक तालिका आपके सामने अवेलेबल है। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं सो देखिए मॉन्टजोइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना में ट्रैक काफ़ी संतुलित है जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को ही मदद मिल सकती है। पिछले पांच मैचों में इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर एक सौ उनतीस रन है। मॉन्टजोइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना की पिच संतुलित है जिसमें बल्लेबाजों और गेंदबाजों दोनों को अच्छी मदद मिलती है। इस मैदान पर तेज गेंदबाज काफ़ी सफल रहे। उन्होंने इस मैदान पर कुल गेंदबाजी फैंटेसी अंक का एक बड़ा हिस्सा अर्जित किया है, इसलिए अपनी फैंटेसी टीम के लिए तेज गेंदबाजों को चुनना एक अच्छा विकल्प होगा। अब बात करते हैं बल्लेबाज विकेटकीपर की, तो पहला है मोहम्मद एहसान जिन्होंने पांच मैचों में पैंसठ रन बनाए। दूसरा है हाँ दूसरे गेंदबाज है बेसिकली जो कि है मोहम्मद आतिफ, इन्होंने पांच मैचों में पांच विकेट लिए। दूसरा गेंदबाज है असद रब्बानी, इन्होंने चार मैचों में दो रन बनाए, तीन विकेट लिए। ऑलराउंडर खिलाड़ियों की बात करें तो मोहम्मद बाबर निकल के आते हैं जिन्होंने तीन मैचों में एक सौ चौवालीस रन बनाए, एक विकेट लिया। बात करें कप्तान और उपकप्तान की तो देखिए कप्तान के तौर पे मोहम्मद बाबर को सेलेक्ट करना है जो तीन मैचों में एक सौ चौवालीस रन बना के एक विकेट ले चुके हैं और लास्ट मैच में साठ रन बनाए इन्होंने। बात करें उपकप्तान की तो आप देख सकते हैं मोहम्मद आतिफ को आपको उपकप्तान के तौर पे सेलेक्ट करना है। हर मैच में बढ़िया विकेट ये ले रहे हैं।
दोनों टीमों के स्क्वाड की बात करें तो देखिए सीआरडी एंड पीआईसी दोनों ही टीमों का स्क्वाड हमारे सामने अवेलेबल है। बनी बनाई फैंटेसी टीम की बात करें तो देखिए विकेट कीपर के तौर पे मोहम्मद बाबर और फियाज अहमद को लेना है। बल्लेबाज के तौर पे अबिद हुसैन को लेना है। ऑलराउंडर के तौर पे मोहम्मद एहसान को लेना है। गेंदबाज के तौर पे मोहम्मद आतिफ को लेना है, असद रबानी को लेना है, अली अहमद को लेना है, मोहम्मद मोहसिम को लेना है, सिकंदर अली को लेना है, मोहम्मद सहराज और समी उल्लाह को लेना है। कप्तान आप मोहम्मद बाबर को बनाएंगे, उप कप्तान आप सिकंदर अली को बना सकते हैं। सो ओवरऑल अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक करिए। आगे आने वाले समय में हर एक छोटे बड़े फैंटेसी मैच का अपडेट आपको हम यहीं पे देने वाले हैं। सो मेक श्योर कि आप हर वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.